नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ashish Ki Bagia में। दोस्तों, अगर आज आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे पौधे के बारे में जो कि सालों साल फ्लावरिंग करता है और ये एक परमानेंट प्लांट है। और इसमें जब फ्लावरिंग होती है दोस्तों तो आप इतने फ्लावर आते हैं इसमें कि आपकी आँखें चौंधी आ जाएँगी। जी हाँ, आँखें चौंधी आ जाएँगी, सही सुना आपने। दोस्तों, ये जब फ्लावरिंग करता है तो इसमें सिर्फ फ्लावर ही फ्लावर नज़र आते हैं। और इस प्लांट का नाम है दोस्तों, इसे बोलते हैं लीकोफाइलम। इसका जो आमतौर पे बोलचाल की भाषा में इस्तेमाल होता है नाम, उसे बोलते हैं Texas_Sage. साथ ही दोस्तों इसे बोलते हैं texasranger के नाम से भी जानते हैं। और पत्तियां इसकी सिल्वर कलर की होती हैं, जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसलिए इसे सिल्वर लीफ प्लांट भी बोलते हैं। साथ ही दोस्तों इसे बैरोमीटर प्लांट या फिर बैरोमीटर बुश के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये एक एवरग्रीन श्रब है, झाड़ी है, जो कि हमेशा फुल ब्लूम करती है बारिश के समय। ये देखिए, आप इसके फ्लावर देखिए, जब ये फ्लावरिंग करता है तो पूरा प्लांट सिर्फ फ्लावर से भर जाता है। ये देखिए, इसे दोस्तों पौधों का चातक भी कहते हैं। चातक पक्षी का आपने नाम सुना होगा। चातक वो पक्षी होता है दोस्तों जो बरसात के समय स्वाति नक्षत्र की जो बारिश की पहली बूंद होती है उसको ज़मीन में गिरने से पहले उसे पीता है। वो प्यासा मर जाता है लेकिन पानी नहीं पीता है, जबकि वो इंतज़ार करता है उस बारिश की पहली बूंद का। तो दोस्तों इसे भी बारिश का चातक आप कह सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब इसमें बर्ड्स आती हैं उसके बाद उसके 12 घंटे के अंदर जब उसकी फ्लावरिंग होने वाली होती है, उसके 12 घंटे के अंदर अंदर बारिश ज़रूर होगी। ये दोस्तों बिल्कुल आजमाई हुई बात है और आप इसे नोटिस कीजिएगा अगर आपके पास ये प्लांट है। तो दोस्तों ये बिल्कुल ही लो केयरिंग प्लांट है और अगर आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है तो इस पौधे को आप अपने कलेक्शन में शामिल कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, पूरे प्लांट में सिर्फ फ्लावर ही फ्लावर नज़र आ रहे हैं। तो जो इसकी पत्तियां हैं, अगर जब फ्लावरिंग नहीं हो रही होती है तो पत्तियां भी बड़ी खूबसूरत लगती हैं। देखिए पूरा फ्लावर ही फ्लावर है, इतने फ्लावर आएंगे कि आप गिन भी नहीं पाएंगे। ये देखिए, तो इनकी जो फ्लावरिंग का टाइम होता है दोस्तों वो मार्च अप्रैल से लेके नवंबर दिसंबर तक, नवंबर तक ये फ्लावरिंग करता है। और सर्दियों के मौसम में दोस्तों ये पत्तियां थोड़ी बहुत सत्तर अस्सी परसेंट ड्रॉप कर देता है और वो मार्च अप्रैल के बाद फिर पत्तियां इसमें आ जाती हैं। और ये सभी तरह के पानी में इसको आप प्रोपोगेट कर सकते हैं, मतलब जहाँ पे खर-, खारा पानी है वहाँ भी ये बहुत बढ़िया ग्रो करता है, जहाँ पे मीठा पानी है वहाँ भी बहुत बढ़िया ग्रो करता है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि दोस्तों ये इसे बिल्कुल ही केयर की ज़रूरत नहीं है और ये एक तरह से रेगिस्तान का पौधा है और रेगिस्तान में जहाँ पे लगा होता है तो वहाँ की जो रेत होती है उसको बाँध के रखता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों, इसको आप ज़मीन में लगा सकते हैं या फिर पॉट में लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे 10 इंच के पॉट में लगा रखा है और आप कोशिश कीजिए कि इसे 10 इंच के या फिर उससे बड़े पॉट में ही लगाएँ और क्योंकि ये परमानेंट प्लांट है और समय समय पर बढ़ता रहेगा। तो दोस्तों ये देखिए मैंने मिट्टी का पॉट इसमें सेलेक्ट किया है और जो भी दोस्तों इसकी सॉइल आप यूज़ करेंगे वो बिल्कुल भुरभुरी सॉइल हो तो इसमें इसमें पानी बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए, वेल ड्रेन सॉइल चाहिए। तो इसमें आप करीबन एक हिस्सा मिट्टी यूज़ कर सकते हैं गार्डन सॉइल, और एक हिस्सा आप इसमें सैंड यूज़ कर सकते हैं और एक हिस्सा आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या फिर कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं। बार बार दोस्तों इसे अलग से कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप सीजन में सिर्फ एक बार या दो बार साल में इसको अगर खाद देते हैं तो भी सफिशियंट है। तो आप एक बार फरवरी मार्च में दे दीजिए, दूसरा जो है आप इसे अगस्त सितंबर के बाद बारिश के बाद दे दीजिए और ये सफिशियंट है, इसमें बढ़िया सी फ्लावरिंग करता रहेगा। तो इसकी दोस्तों जैसे मैंने बता रहा था आपको कि जब इसमें बर्ड्स का फॉर्मेशन होता है तो बर्ड्स खिलने के 12 घंटे के अंदर बारिश होती है लगभग। इस पौधे को दोस्तों पानी देते समय विशेष ध्यान रखें, जब आपको इसकी टॉप सॉइल सूखी लगे तो ही इसे पानी दें और अगर ज़्यादा पानी देंगे तो इसमें रूट रॉट की प्रॉब्लम हो सकती है और आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये साल में एक दो बार ही फ्लावरिंग करता है बरसात के समय में या फिर जो है जब बारिश होने वाली होती है और ये फुल ब्लूम करता है उस समय। बीच बीच में इसमें इक्का दुक्का फ्लावरिंग होती रहती है और लेकिन जब भी फ्लावरिंग होगी तो उसके बाद बारिश की चाहे चार बूंदें ही गिरे, पानी ज़रूर गिरेगा। तो ये दोस्तों बहुत ही यूनिक पौधा है, बहुत ही रेयर प्लांट है और ये आप अगर कहीं मिल जाता है तो आप इसे अपने कलेक्शन में ज़रूर शामिल कीजिएगा। और दोस्तों इसमें किसी प्रकार के कोई ज़्यादा रोग नहीं लगते हैं। अगर आपको कुछ भी रोग समझ में आता है तो आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। बस दूसरी प्रॉब्लम इसमें रूट राट की प्रॉब्लम आती है तो आप ओवर वाटरिंग बिल्कुल इसमें मत कीजिएगा। और फर्टिलाइज़र जैसे मैंने आपको बताया कि आप इसमें ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। ज़्यादा इसे ओवर फर्टिलाइज करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों मेन बात इसकी है कि इसे फुल सनलाइट पसंद है, आप इसे शेड में बिल्कुल मत रखिएगा। अगर आप शेड में रखेंगे दोस्तों तो इसमें फ्लावरिंग बिल्कुल भी नहीं होगी। इवन जो गर्मियाँ पड़ती है उस समय काफ़ी तेज़ धूप होती है, उस समय आप इसे चाहें तो आप ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं, लेकिन आप इसे फुल सनलाइट में रखिए, कोई समस्या नहीं है और ये सीजन आने पे बहुत ही बढ़िया ब्लूम करेगा। और जैसे जैसे आपका प्लांट बड़ा होता है तो आप इसे थोड़ा सा कट करके इसकी प्रूनिंग करके इसे आप शेप में ला सकते हैं। आ, दोस्तों इस प्लांट को आप कटिंग के द्वारा या फिर जो है एयर लेयरिंग के द्वारा तैयार कर सकते हैं। तो कटिंग लगाने का दोस्तों सबसे बढ़िया सीजन जो होता है वो फरवरी का महीना होता है, या फिर आप इसे बरसात में भी ट्राई कर सकते हैं। तो बीच बीच में आप इसे इसकी गुड़ाई उड़ाई करते रहिए जिससे इसकी जो सॉइल है वो थोड़ी सी लूज़ रहे और जब आप पानी डालें तो पानी निकलता है या नहीं निकलता ये चेक करते रहिए। और इस पौधे को देखिए, इसके जो पर्पल कलर के फ्लावर हैं और जो इसकी सिल्वर कलर की लीव्स हैं, इनका कॉम्बिनेशन इतना खूबसूरत लगता है कि अगर आपके गार्डन के किसी कोने में पौधा लगा हुआ है, ज़मीन में या अथवा गमले में लगा हुआ है तो आपका जो ध्यान है वो अनायास खींच लेगा। इसमें इतनी बढ़िया फ्लावरिंग होती है और आप जो है इस पौधे को बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी हिचक के लगाइए और बिल्कुल ही लो केयरिंग प्लांट है, बहुत ही हार्डी प्लांट है और इसे ना के बराबर केयर चाहिए। तो दोस्तों, अगर ये प्लांट आपको आपकी लोकल नर्सरी में मिल जाए तो बेटर है, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं और मैंने इसे ऑनलाइन ही मंगाया था एक सेलर से। और अगर आप ये पौधा ख़रीदना चाहते हैं तो उन सेलर का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप उनसे कांटेक्ट करके इस प्लांट को ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो कोशिश कीजिए पहले ये प्लांट आपको ऑफलाइन ही मिल जाए और या फिर इसकी कहीं से कटिंग मिल जाती है, क्योंकि काफ़ी रेयर प्लांट है, सब जगह मिलता नहीं है। तो अगर आप शौकीन हैं प्लांट्स के और आप इसे अपने कलेक्शन में शामिल करना चाहते हैं तो आप इसे ऑनलाइन भी ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी जिसके द्वारा आप अपने Texas Sage यानी सिल्वर लीफ प्लांट को सुरक्षित रख सकते हैं सालों साल, उससे ढेरों फ्लावरिंग पा सकते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि ये बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट है, बहुत ही हार्डी प्लांट है, एवरग्रीन प्लांट है, तो इसे अपने कलेक्शन में ज़रूर शामिल कीजिए। साथ ही दोस्तों, अगर इससे संबंधित आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। साथ ही दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि ये अन्य लोगों तक पहुंच सके। और अगर आज आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल Ashish Ki Bagia इस सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे तुरंत सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।